तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Facebook account को delete kaise kar sakte hain। अपने Facebook account को परमानेंटली डिलीट करने के लिए आपको क्या करना है, किस तरह से आप अपने Facebook account को hamesha ke liye delete kar sakte hain, अगर आप नहीं जानते हैं तो इस video में सीख जाएंगे। तो दोस्तों अपने Facebook account को delete करने के लिए इस तरह से आपको फेसबुक ऐप ओपन करके टॉप राइट कॉर्नर में ये थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है, जिसके बाद फेसबुक का मेन्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको टॉप राइट हैंड साइड में इस सेटिंग गियर आइकन पर क्लिक करना है, जिसके बाद अपने Facebook account को मैनेज करने की सभी अलग अलग सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। तो गाइस यहाँ पर आपको अकाउंट सेक्शन में एक्सेस एंड कंट्रोल के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा इसमें आपको डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद अपने Facebook account को डीएक्टिवेट और डिलीट करने के ये दो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइज इनमें आप डीएक्टिवेट अकाउंट ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपने Facebook account को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। कुछ टाइम के लिए फेसबुक से ब्रेक ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको अपने Facebook account को परमानेंटली डिलीट करना है तो यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और continue to account deletion option पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद रीज़न सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपने Facebook account को डिलीट करने का रीज़न सेलेक्ट करना है। रीज़न सेलेक्ट करने के बाद नोटिफिकेशंस को मैनेज करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइस यहाँ पर एडिट नोटिफिकेशन सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने Facebook account की नोटिफिकेशंस को मैनेज कर सकते हैं। डिलीट करने से पहले फेसबुक से मिलने वाली नोटिफिकेशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको continue to account deletion option पर क्लिक करना है, जिसके बाद फेसबुक की कुछ सजेशंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि एक बार डिलीशन प्रोसेस स्टार्ट हो गया तो उसके बाद आप ना तो अपने अकाउंट को वापस रिएक्टिवेट कर सकते हैं, ना ही अपने Facebook account में अपलोडेड अपने कंटेंट्स को रिट्रीव कर सकते हैं। हालांकि आप अपने अकाउंट को वापस रिएक्टिवेट कर सकते हैं, कैसे करते हैं इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर डीएक्टिवेट अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने Facebook account को डिलीट करने की बजाय डीएक्टिवेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप अपने Facebook account को डिलीट करते हैं तो इसके साथ ही आपका मैसेंजर अकाउंट भी डिलीट हो जाएगा और मैसेंजर के सभी मैसेजेस भी रिमूव हो जाएंगे। इसलिए अगर आप फेसबुक मैसेंजर का कंटिन्यू यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर डीएक्टिवेट अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने Facebook account को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने Facebook account में अपलोडेड कुछ फ़ोटोज़, वीडियोज़ या फिर कुछ पोस्ट की वजह से अपने Facebook account को डिलीट कर रहे हैं तो यहाँ पर go to activity log option पर क्लिक करके आप ऐसी सभी पोस्ट, फोटो, वीडियोज़ को हाइड कर सकते हैं, आर्काइव सेक्शन में ऐड कर सकते हैं। आर्काइव करने के बाद आपकी आर्काइव्ड पोस्ट पब्लिकली हाइड हो जाएंगी और उन्हें कोई भी नहीं देख पाएगा। ऐसे में आप अपने Facebook account को डिलीट करने से बच सकते हैं। लेकिन अगर आपको अपने Facebook account को डिलीट ही करना है तो यहाँ पर डाउनलोड इन्फो ऑप्शन पर क्लिक करके आप फेसबुक में अपलोडेड अपने कंटेंट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ट्रांसफ़र इन्फो ऑप्शन पर क्लिक करके किसी अदर सर्विसेज जैसे कि गूगल फोटोज़ या फिर किसी अदर क्लाउड स्टोरेज में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये भी नहीं करना चाहते हैं, डायरेक्ट अपने Facebook account को डिलीट कर देना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद पासवर्ड एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपने Facebook account का पासवर्ड एंटर करना है और कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से डिलीशन प्रोसेस को कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको फाइनली डिलीट अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद कुछ ही देर में आपका Facebook account delete हो जाएगा और इस तरह से एक पॉपअप में सेशन एक्सपायर्ड का मैसेज आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस इसमें आपको ओके ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको अगले तीस दिनों तक अपने Facebook account में फिर से लॉगिन नहीं करना है, क्योंकि अगर आप तीस दिनों के अंदर फिर से अपने Facebook account में लॉगिन करते हैं तो आपका अकाउंट वापस रिएक्टिवेट हो जाएगा। इन तीस दिनों के अंदर अगर आपका माइंड चेंज हो जाता है तो आप अपने Facebook account में लॉगिन करके वापस रिएक्टिवेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप थर्टी डेज तक अपने Facebook account में लॉगिन नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। आप अपने Facebook account को फिर वापस रिकवर नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने Facebook account को डिलीट कर सकते हैं। तो आज की इस video में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट video में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।